जैसा कि आप सभी मित्रगड जानते इस समय भारतिय वायू सेना में दोस्तों बातर की संक्या में सुखोई 30 MKI फाइटर जेट मौझूद है और दोस्तों अब भारतिय वायू सेना चाहती थी जब से हमारे यहां राफेल फाइटर जेट आया था तो सुखोई 30 MKI फाइटर जेट को कुछ जरूरी अपग्रेड करके उसे राफेल के बराबर का लड़ा को विमान बना दिया जाए जिससे कि हमारा सुखोई सुपर सुख बन जाता और इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद हमारा सुखोई 30 MKI एक बहुत जादा तमदार और भरोसे मन फाइटर जेट बन जाता और इसी को लेके मेडिया हाउसों में कई सारी खबरे निकल कर आय रही थी जिसमें कभी बोला जा रहा था कि रसियन काउंटर पार सुखोई प्रोग्राम को कंप्लीट करने के लिए भारत की मदद करेगा तो कभी भारतिये वैग्यानिक बोल रहे थे हम सवदेसी रूप से भारतिये सुखोई 30 MKI चाहाज को सुखोई में करवर्ट कर देंगे लेकिन इसको लेके कोई कनफॉर्म रिपोर्ट निकल कर सामने नहीं आ रही थी लेकिन दोस्तों अब बताया जा रहा है फाइनली भारतिये वैग्यानिकों ने सुखोई प्रोग्राम को स्टार्ट कर दिया है और इन सभी के 20 दोस्तों सबसे अच्छी और विसेस कबर तो ये है पहले बताया जा रहा था कि सुखोई फाइटर जेटों को Advanced Level का Electronic Warfare Suit परदान किया जाना है जिसको लेके भारतिये साइंटिस्टों ने यानि DRDO ने एक सुखोई 30 MKI के लिए Digital Radar Warning Receiver और कुछ अन्य महतपूड कंपोनेंटों को डिलिवर करना भी स्टार्ट कर दिया है ये अपने आप में पहुत अच्छी खबर है बागि आप सभी मित्रगणों की इस खबर को लेकर क्या राय है अपने वैलिवर विचार कमेंट्स में जरूर बताये धन्यवाज जैहिन पंदे मातरम भारत माता कीजे